Hello दोस्तों, welcome to NRJONLINECLASSES। आज है 28 अगस्त। तो 28 अगस्त के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन CURRENT AFFAIRS के बनेंगे उन सभी को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करें। तो चलो शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो इसके जो ऑप्शन हैं वह आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन जो हैं वह हैं जेम्स एंडरसन, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी या स्टुअर्ट ब्रॉड। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है जेम्स एंडरसन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। इंग्लैंड के तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। 38 वर्षीय एंडरसन ने इंग्लैंड के साउथहैम्पटन में पाकिस्तान के खिलाफ तीसरे टेस्ट और वह अंतिम टेस्ट मैच था, जो अंतिम दिन का काल था, उसमें यह सफलता हासिल की है। टेस्ट क्रिकेट में एंडरसन से अधिक विकेट लेने वाले और तीन गेंदबाज हैं। वह कौन-कौन से हैं? वह है मुथैया मुरलीधरन जो कि श्रीलंका से हैं, शेन वार्न ये टीम ऑस्ट्रेलिया की टीम से हैं और अनिल कुंबले ये भारतीय टीम से हैं, ये स्पिनर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में दुनिया के सबसे तेज ह्यूमन कैलकुलेटर कौन बने हैं? तो इसके जो ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर हैं, तो ऑप्शन है नीलकंठ भानु, शकुंतला देवी, अजहर अली या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को इसको इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नीलकंठ भानु ये हैं दुनिया के तेज ह्यूमन कैलकुलेटर बन गए हैं। हैदराबाद के नीलकंठ भानु प्रकाश ने मास्टरमाइंड स्पोर्ट ओलंपियाड के मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता है। अब वो दुनिया के सबसे तेज ह्यूमन कैलकुलेटर बन गए हैं। उन्होंने शकुंतला देवी और स्कॉट फ्लोरेंसबर्ग फ्लेंसबर्ग जैसे दिग्गज गणितज्ञ का रिकॉर्ड तोड़कर एक नया ऑल टाइम रिकॉर्ड कायम किया है। यानी कि पहले कौन थे? पहले ये भारत की तरफ से जो शकुंतला देवी और स्कॉट फ्लेंसबर्ग थे, उनका अब रिकॉर्ड तोड़ दिया है नीलकंठ भानु ने तोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका के रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार किसे बनाया गया है? तो इसके जो ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर है, ऑप्शन है माइकल पेज, माइकल पोम्पियो या डोनाल्ड ट्रंप या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को इसका राइट ऑप्शन बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका में जो रिपब्लिकन पार्टी है उनकी तरफ से राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है।
रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिकी राष्ट्रपति पद के लिए 3 नवंबर को होने वाले चुनाव के लिए एक बार फिर से अपना उम्मीदवार बना दिया है। और जो एन आर एन सी के उपराष्ट्रपति हैं माइकल पेंस को भी एक बार फिर उपराष्ट्रपति पद के लिए रिपब्लिकन पार्टी ने उम्मीदवार घोषित कर दिया है। डेमोक्रेटिक पार्टी, जो यहाँ की एक और डेमोक्रेटिक पार्टी है, वो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो है वो कौन है? जो बाइडेन उम्मीदवार तथा उपराष्ट्रपति के उम्मीदवार कौन है? कमला हैरिस वहाँ के वो जो हैं वे उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं। अब हम लोग बात करते हैं अमेरिका के बारे में। अब इस क्वेश्चन में बात आई है अमेरिका की, तो हम लोग अमेरिका के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो अमेरिका ये है, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। कहाँ? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। इसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका या संयुक्त राज्य अमेरिका भी कहा जाता है। इसकी राजधानी कहाँ है? राजधानी जो है वह है वाशिंगटन डीसी में राजधानी इसकी है। और करेंसी अमेरिकी डॉलर करेंसी है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं। और अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी है नासा, इसका मुख्यालय भी वाशिंगटन डीसी में है। अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी ये पोटोमैक नदी किनारे स्थित है। कौन? पोटोमैक नदी किनारे स्थित है। यह क्वेश्चन भी एक बन सकता है कि जैसे कि पूछी, पूछा जा सकता है कि अमेरिका की राजधानी है जो वाशिंगटन डीसी, वह किस नदी के किनारे स्थित है? तो वह कौन? पोटोमैक नदी किनारे स्थित है। अमेरिका की संसद का नाम क्या है? तो इसकी जो संसद का नाम है वह है कांग्रेस, इसकी संसद का नाम। और मिसौरी नदी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है। कौन सी? मिसौरी नदी ये है अमेरिका की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी ने अपना जो रिटायरमेंट ऐलान कर दिया है? तो आ, किस भारतीय खिलाड़ी ने किया है? तो ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर हैं। तो इसके जो ऑप्शन हैं वह हैं पौलोमी घटक, जी साथियान या मनिका बत्रा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पौलोमी घटक जी ने अपना जो टेबल टेनिस खिलाड़ी थी इन्होंने अपना रिटायरमेंट ऐलान कर दिया है। भारतीय टेबल टेनिस स्टार जो हैं पौलोमी घटक ने अपना रिटायरमेंट घोषित कर दिया है। उन्होंने 2006 के राष्ट्रमंडल खेलों और 2000 और 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियन में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। वो पहली बार ओलंपिक में तब खेली थी जब इनकी उम्र जो थी वह 16 साल थी, यानी कि जब ये 16 साल की थी तब इन्होंने ओलंपिक के लिए खेली थी। अब हम लोग बात करते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की। पांचवा क्वेश्चन है कि नीति आयोग द्वारा जारी जो तत्परता सूचकांक है की रिपोर्ट में जो शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो आप लोगों को बताना है कि कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है। तो इसके के ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर है। ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, गुजरात या उत्तर प्रदेश। तो जो शीर्ष पर रहा है वह है गुजरात, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है।
नीति आयोग ने निर्यात तत्परता सूचकांक ईपीआई जारी ट्वेंटी ट्वेंटी जारी किया है। ईपीआई का उद्देश्य है कि चुनौतियों और अवसरों की पहचान करना, सरकारी नीतियों की कारगरता को बढ़ाना और सुविधाजनक नियामक ढांचे को प्रोत्साहन प्रोत्साहन देना होता है। और इस सूची में गुजरात जो है पहले स्थान स्थान पर रहा है, महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर और तीसरे स्थान पर तमिलनाडु रहा है। सॉरी। और हम लोग जानते हैं परीक्षा की दृष्टि से नीति आयोग के बारे में। तो नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? नीति आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। और इसके जो उपाध्यक्ष हैं कौन है? राजीव कुमार उपाध्यक्ष हैं। और सीईओ कौन है? अमिताभ कांत जी के सीईओ हैं। हम लोग बात करते हैं अपने छठवें क्वेश्चन की। छठवां क्वेश्चन है कि हाल ही में असम में जो अफस्पा कानून होता है उसकी अवधि बढ़ाकर कितने समय के लिए बढ़ा दी गई है? तो ऑप्शन आप लोगों के स्क्रीन पर है। तो इसके जो ऑप्शन है वह है दस महीने के लिए या एक साल के लिए या छः महीने के लिए या दो महीने के लिए। तो आप लोगों को बताना है इसका राइट ऑप्शन। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वो असम में अफस्पा कानून लगता है उसमें छः महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। असम सरकार ने सशस्त्र बल, जिसे विशेषाधिकार कहा जाता है, कि अधिनियम कब उन्नीस सौ अट्ठावन, जो अफस्पा की अवधि बढ़ाकर छः महीने और कर दी है। यह कानून सुरक्षा बलों को अभियान चलाने और बिना पूर्व नोटिस दिए कहीं भी किसी को गिरफ्तार करने की शक्ति प्रदान है। और जो असम में यह कानून नवंबर 1990 से लागू है, इसे हर छः महीने बढ़ा दिया जाता है। अब क्वेश्चन में बात आई है असम की, तो हम लोग बात कर लेते हैं असम के बारे में। असम की राजधानी है दिसपुर और मुख्यमंत्री वहाँ के हैं सर्बानंद सोनोवाल मुख्यमंत्री हैं जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। और गवर्नर कौन है वहाँ के? जगदीश मुखी गवर्नर हैं। मुख्य न्यायाधीश कौन है? मुख्य न्यायाधीश अजय लांबा जी हैं। दो पड़ोसी देश भूटान व बांग्लादेश दो पड़ोसी देश हैं। लोकसभा सीट चौदह, राज्यसभा सीट सात व विधानसभा सीट एक सौ छब्बीस हैं। सात पड़ोसी राज्य हैं, कौन कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम, ये यहाँ के पड़ोसी राज्य हैं। असम में जो माजुली द्वीप है यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है। कौन नदी पर? यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है माजुली द्वीप। यह विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। ये विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। और असम के लोहित नदी पर स्थित भूपेन हजारिका पुल, इसे ढोला व सदिया नाम से भी जाना जाता है। इसकी लंबाई नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर है। यह भारत का सबसे लंबा पुल है। और एक सींग वाले जो गैंडे हैं, ये प्रसिद्ध काजीरंगा नेशनल पार्क है, एक सींग गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, तो यह भी असम में है। और एक और क्वेश्चन है कि बिहू ये है, ये असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। बिहू कहाँ का है? ये असम का है। Kaziranga national park, Nameri national park, Manas national park या Dibru Saikhowa national park, Orang park, ये सभी असम के एक महत्वपूर्ण नेशनल पार्क हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य के कृषि विभाग ने केसर के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए, यहाँ मिसप्रिंट है, लिए है तो एक नीलामी पोर्टल बनाया है। तो जो ऑप्शन इसके आप लोगों की स्क्रीन पर है, आप लोगों को इसका राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जम्मू कश्मीर सरकार ने एक नीलामी पोर्टल बनाया है। जम्मू और कश्मीर के कृषि विभाग ने जीआई टैग के लिए एक कश्मीरी केसर के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए एक नीलामी पोर्टल बनाया है। India national Kashmir Kesar trading centre के तत्वाधान में विभाग ने N S E I T के साथ मिलकर एक पोर्टल बनाया है। इसका एकमात्र मकसद है कि खरीदारों को गुणवत्ता कश्मीर, कश्मीरी केसर की पहुंच सुनिश्चित करवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा किस महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया गया है? तो इसके जो ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर हैं, ऑप्शन है एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका या यूरोप। तो आप लोगों को इसका, इसका जो राइट ऑप्शन बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अफ्रीका महाद्वीप को डब्ल्यू एच ओ ने पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है। डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका के अंतिम देश नाइजीरिया को पोलियो मुक्त देश घोषित होने के बाद अब पूरे अफ्रीका महाद्वीप को वाइल्ड पोलियो से मुक्त घोषित कर दिया है। डब्ल्यू एच ओ ने साल उन्नीस सौ अट्ठासी में वैश्विक पोलियो उन्मूलन की पहल शुरू की थी और अफ्रीका को पोलियो वायरस से मुक्त घोषित किए जाने के बाद केवल अब दो देश बचे हैं। कौन कौन से हैं? पाकिस्तान व अफगानिस्तान देश हैं जहां पे पोलियो वायरस जो सक्रिय है। अब परीक्षा की दृष्टि से जानते हैं अफ्रीका जो ए डब्ल्यू एच ओ के बारे में। विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसे डब्ल्यू एच ओ भी कहा जाता है, और इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। मुख्यालय इसका जेनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में पड़ता है, वहाँ इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा बैंक किसानों की साख का आकलन करने के लिए उपग्रह डेटा का उपयोग करेगा? तो इसके जो ऑप्शन आप लोगों की स्क्रीन पर है, ऑप्शन है आईसीआईसीआई बैंक या बैंक ऑफ बड़ौदा या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आईसीआईसीआई बैंक किसानों की साख का आकलन करने के लिए उपग्रह डेटा का प्रयोग करेगा। आईसीआईसीआई बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला किया है। इसके साथ ही आईसीआईसीआई बैंक अब ऐसी तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला ऐसा बैंक बन गया है जो भूमि सिंचाई और फसल पैटर्न से संबंधित चीज़ों को मापने के और किसानों के लिए त्वरित आधार निर्णय लेने के लिए जनसांख्यिकी और वित्तीय मापदंडों का संयोजक इसका उपयोग करेगा। परीक्षा की दृष्टि से जानते हैं कि आईसीआई बैंक की स्थापना कब हुई थी। इसकी स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। इसके अध्यक्ष कौन है? गिरीश चंद्र अध्यक्ष हैं। सीईओ कौन है? सीईओ कौन है? वह संदीप बख्शी जी सीईओ हैं।